Hello everyone, my name is Manish. मैं इस वीडियो पर बात करने वाला हूं छत्तीसगढ़ बोर्ड कक्षा आठवीं मासिक आकलन 2023-24 माह जुलाई कक्षा आठवीं विषय सामाजिक विज्ञान का उत्तर माला आपको बताने वाला हूं। वीडियो को लाइक, शेयर और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर ले। इसका पीडीएफ वेबसाइट पर मिलेगा, वेबसाइट का लिंक डिस्क्रिप्शन पर दे रखा है, तो जाइए और वहां से पीडीएफ को डाउनलोड करें। पूर्णांक रहेगा 25 अंकों का, समय है 40 मिनट। वस्तुनिष्ठ प्रश्न। प्रश्न पहला, मृदा निर्माण का कारक नहीं है समय, मृदा का गठन, जैव पदार्थ, भूकंप। भूकंप एक प्राकृतिक आपदा होता है, मृदा निर्माण का कारक नहीं होता है। अनवीकरणीय संसाधन है कोयला से उत्पन्न ऊर्जा, सूर्य ऊर्जा, पवन ऊर्जा, जल ऊर्जा। अनवीकरणीय संसाधन है कोयला से उत्पन्न ऊर्जा। पृथ्वी का कितना प्रतिशत पानी पीने योग्य नहीं है? तो उत्तर आएगा इसका दो प्रतिशत, नौ प्रतिशत, निन्यानवे प्रतिशत, सत्तर प्रतिशत, यानी कि संतानवे प्रतिशत जो जल होता है समुद्री जल होता है, खारापन होता है, जिसके कारण वो पीने योग्य नहीं रह पाता है। फिर आपका अगला प्रश्न है पुनर्जागरण अति लघु उत्तरीय प्रश्न। पुनर्जागरण का स्वरूप स्पष्ट कीजिए। चौथा प्रश्न दो अंक का। विश्व बाल शोषण मुक्ति दिवस कब मनाया जाता है? पांचवा प्रश्न, पृथ्वी पर संसाधन असामान्य रूप से क्यों वितरित है? तो ये तीन प्रश्न है दो अंक वाले। पुनर्जागरण का स्वरूप स्पष्ट कीजिए। विश्व बाल शोषण मुक्ति दिवस कब मनाया जाता है? पृथ्वी पर संसाधन असामान्य रूप से क्यों वितरित है? लघु उत्तरीय प्रश्न, सामंतवाद का पतन किस तरह हुआ? मानव संसाधन महत्वपूर्ण क्यों है? ये सातवां और आठवां प्रश्न है, तीन तीन अंक का प्रश्न है। प्रदूषण क्या है, इसे को रोकने के उपाय लिखे, पांच अंकों का प्रश्न पूछा गया है। और दसवें प्रश्न पर आप दूसरे के गलत व्यवहार और हरकतों से बचने के लिए कौन-कौन से चार काम करेंगे, पांच अंक का ये भी प्रश्न पूछा गया है। तो इसका उत्तर देखते हैं। मृदा निर्माण का कारक नहीं है भूकंप। भूकंप एक प्राकृतिक आपदा होता है, भूमि निर्माण मृदा निर्माण का कार्य नहीं होता है। अनवीकरणीय संसाधन है कोयला से उत्पन्न ऊर्जा। पृथ्वी का कितना प्रतिशत पानी पीने योग्य नहीं है? तो 97%, ऑप्शन में वहाँ पर 99% दिया था, वो भी आपका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद है आपका अगला प्रश्न, यहाँ पर पुनर्जागरण का स्वरूप स्पष्ट कीजिए। पुनर्जागरण के बारे में बताना है, पुनर्जागरण का स्वरूप स्पष्ट कीजिए।
पुनर्जागरण एक सांस्कृतिक, धार्मिक और बौद्धिक पुनरुत्थान था जो चौदहवीं शताब्दी में इटली में शुरू हुआ। कहाँ से शुरू हुआ था? इटली से शुरू हुआ। सत्रहवीं शताब्दी में पूरे यूरोप में फैल गया। पुनर्जागरण मानवतावाद के उदय से चिन्हित था, जो मानवता और मानव अनुभव की प्रासंगिकता पर जोर देता था। इस तरह से आपको उत्तर लिखना है। पुनर्जागरण एक सांस्कृतिक, धार्मिक और बौद्धिक पुनरुत्थान था जो चौदहवीं शताब्दी में इटली से शुरू हुआ, सत्रहवीं शताब्दी में पूरे यूरोप में फैल गया। पुनर्जागरण मानवतावाद के उदय से चिन्हित था, जो मानवता और मानव अनुभव की प्रासंगिकता पर जोर देता था। ये उत्तर रहेगा आपका चौथे का। पांचवा प्रश्न, विश्व बाल शोषण मुक्ति दिवस कब मनाया जाता है? विश्व बाल शोषण मुक्ति दिवस 18 नवंबर को मनाया जाता है। यह दिन बच्चों के खिलाफ शारीरिक शोषण और भावात्मक शोषण के खिलाफ जागरूकता बढ़ाने के लिए मनाया जाता है। तो विश्व बाल शोषण मुक्ति दिवस 18 नवंबर 18 नवंबर को मनाया जाता है। यह शारीरिक शोषण, भावात्मक शोषण के विरुद्ध लोगों को जागरूकता बढ़ाने के लिए मनाया जाता है। छठवां प्रश्न, पृथ्वी पर संसाधन असामान्य रूप से क्यों वितरित है? पृथ्वी पर संसाधन असामान्य रूप से वितरित है क्यों? तो भूभाग के अलग-अलग क्षेत्रों में, भूभाग के अलग-अलग क्षेत्रों में वन्य जीवन, जल, जलवायु, मिट्टी, खनिज और जलवायु में विभिन्नता होती है, जो संसाधनों की विविधता को प्रभावित करती है। पृथ्वी पर संसाधन असमान रूप से वितरित है क्योंकि भूभाग के अलग-अलग क्षेत्रों में वन्य जीवन, जल, जलवायु, मिट्टी, खनिज और जलवायु में भिन्नता होती है, जो संसाधनों की विविधता को प्रभावित करती है। अगला सातवां, सामंतवाद का पतन किस तरह हुआ? सामंतवाद का पतन निम्नलिखित कारणों से हुआ। पहला, राष्ट्रीय एकता की कमी। सामंतवाद के चलते राज्यों में एकता की कमी हुई और इससे राष्ट्रीय एकीकरण को कमजोरी का सामना करना पड़ा। यह है राष्ट्रीय एकता की कमी। फिर अगला पॉइंट में लिखेंगे, समाज में असमानता। सामंतवाद ने समाज में विभेद बढ़ाया, जिससे असमानता और असहमति उत्पन्न हुई। सामंतवाद ने समाज को विभेद कर दिया, अलग-अलग कर दिया, जिससे असमानता और असहमति उत्पन्न हुई। बाह्य आक्रोश, अनेक अंतर्राज्य विवादों और भ्रष्टाचार के कारण सामंतवादी शासकों के प्रति जनता में आक्रोश बढ़ गया। जो भ्रष्टाचार था और अंतर राज्य विवाद था, जिसके कारण सामंतवादी शासकों के प्रति जनता का आक्रोश बढ़ गया।
बौद्धिक संकुचन, नई विचारधाराओं के प्रसार को रोककर सामंतवाद में बौद्धिक संकुचन हुआ, जिससे आध्यात्मिक एवं वैज्ञानिक उन्नति रुक गई। आर्थिक विपन्नता, सामंतवाद के कारण गरीबी बढ़ी और आर्थिक विपन्नता हुई, जिससे देश के विकास की गति प्रभावित हुई। आर्थिक विपन्नता, सामंतवाद के कारण क्या हुआ? गरीबी बढ़ा, आर्थिक विपन्नता उत्पन्न हुई, जिससे देश के विकास गति प्रभावित हुआ। विदेशी आक्रमण, बार बार विदेशी आक्रमण के कारण सामंतवादी शासकों का प्रतिरोध कमजोर पड़ा और देश का पतन हो गया। इस तरह से आपको उत्तर करना है। मानव संसाधन महत्वपूर्ण क्यों है? तो उत्तर देखते हैं। मानव संसाधन महत्वपूर्ण है क्योंकि एक संगठन के लिए आवश्यक ज्ञान, कौशल और अनुभव प्रदान करते, कौशल आवश्यक ज्ञान प्रदान करते हैं। मानव संसाधन एक संगठन के लिए मूल्यवान संपत्ति है और वे एक संगठन को अपने लक्ष्यों को प्राप्त करने में मदद करते हैं। इस तरह से आपको आठवें का उत्तर, मानव संसाधन एक महत्वपूर्ण इकाई है क्योंकि एक संगठन के लिए आवश्यक ज्ञान, कौशल और अनुभव प्रदान करते हैं। मानव संसाधन संगठन के लिए मूल्यवान संपत्ति है, वे एक संगठन को अपने लक्ष्यों को प्राप्त करने में मदद करते हैं। प्रदूषण क्या होता है? प्रदूषण एक ऐसी स्थिति है जिसमें वायु, जल और मिट्टी में हानिकारक पदार्थों की मात्रा बढ़ जाती है। प्रदूषण के कई कारण हैं जिसमें शामिल है औद्योगिक गतिविधियाँ। प्रदूषण एक ऐसी स्थिति होती है जिसमें क्या होता है, वायु, जल और मृदा में हानिकारक पदार्थों की मात्रा बढ़ जाती है। कई तरह से होते हैं प्रदूषण, औद्योगिक गतिविधियाँ, वाहन उत्सर्जन, कृषि अपशिष्ट, कचरा जलाना और प्राकृतिक आपदाएं इसमें सम्मिलित होते हैं। प्रदूषण को रोकने के कई उपाय किए जा सकते हैं। ऊर्जा दक्षता में सुधार करना, पर्यावरण के अनुकूल प्रौद्योगिकियों का उपयोग करना, वाहनों से उत्सर्जन को कम करना, कृषि अपशिष्ट का उचित निपटान करना, कचरे को कम करना और रिसाइकलिंग करना, प्राकृतिक संसाधनों का संरक्षण करना, ये प्रदूषण के रोकने के उपाय है। कैसे कम किया जा सकता है, इनके लिए कुछ सजेशंस है। फिर है आपका अगला प्रश्न, प्रोजेक्ट कार्य। आप दूसरे के गलत व्यवहार और हरकतों से बचने के लिए कौन-कौन से चार काम करेंगे? पहला है आपका संवेदनशीलता और सहयोग। दूसरों की भावनाओं को समझने और उनके साथ सहयोग करने के माध्यम से संबंधों को मजबूत बनाएं, ये पहला है संवेदनशीलता। सीमाएं तय करें, अपने लिए सीमाएं तय करने से अनचाहे संबंधों से बचा जा सकता है। सीखना और समझना, दूसरों के अनुभवों से सीखना और उन्हें समझने से भविष्य में गलतियों से बचा जा सकता है। तीसरा पॉइंट है, पहला संवेदनशीलता और सहयोग, दूसरा सीमाएं, आपको लिमिटेशन तय करना पड़ेगा। सीखना और समझना, सकारात्मक बनाए रखना, खुद को सकारात्मक और स्वयं से प्रेम करने के माध्यम से अपने अंदर की ताकत को मजबूत करें, जिससे आप अशुभ विचारों को नियंत्रित कर सकते हैं। तो ये रहा आपके पूरे प्रश्नों का उत्तर, साथ में आपके प्रोजेक्ट वर्क को, को भी करा दिया गया है। तो thanks for watching, subscribe the channel, thank you so much. Join the Telegram and WhatsApp group, link on the description, follow the link, like, share and comment on video.